हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आज के दिन बहुत सारे वीडियोस यहाँ पे आ चुके हैं, सारे लेटेस्ट वीडियो, इनके लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी, ज़रूर उनको अच्छी तरीके से स्टडी कर लेना। फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना and free stock market classes इस चैनल को भी फॉलो कर सकते हो, लिंक ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड यहाँ पे हम लोग बात करने वाले ढेरों सारे स्टॉक्स के बारे में एंड उनके साथ साथ क्या-क्या रीजंस है वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। सो वीडियो के शुरुआत में डिस्क्लेमर देना चाहूँगा, देखिए ये कोई इंट्राडे का कॉल नहीं है कि बाय करो सेल करे। आप लोगों ने अगर सीखना है तो इन पर्टिकुलर स्टॉक के ऊपर कल के दिन फोकस बनाए रखना है। सबसे पहले अगर कोई फोकस यहाँ पे कल के दिन बाजार रखने वाला है तो वो स्टॉक है रिलायंस इंडस्ट्री। पहला स्टॉक की अगर हम लोग बात करें 10 में से तो रिलायंस इंडस्ट्री की, और क्यों? क्योंकि फिलहाल जो हम लोग को पुरानी उनकी जो डील थी सऊदी अरेमको की वो कैंसिल होते हुए देखने को मिली थी। नो डाउट इससे रिलेटेड वो फ्रेश स्टॉक ज़रूर करेंगे, बट पुरानी डील कैंसिल हो गई, फ्रेश स्टॉक होगा तो मतलब चीज़ें और भी ज़्यादा स्ट्रेच होगी। सो बाज़ार को ये न्यूज़ कैसी लगती है, क्या बाज़ार इसके प्रति कोई ज़्यादा नेगेटिव रिएक्शन देता है या फिर नॉर्मल सी रिएक्शन देता है, या फिर बाज़ार को ये न्यूज़ पसंद भी आती है, ये चीज़ देखना कल के दिन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो रिलायंस इंडस्ट्री कल के दिन आप लोगों ने ज़रूर रडार के ऊपर रखनी चाहिए, चाहे वो शेयर आपके पोर्टफोलियो में रहे या ना रहे, क्योंकि मार्केट निफ्टी 50 की बात करें सबसे ज़्यादा वेटेज अगर मैं बात करूँ तो रिलायंस के पास ही है। सो रिलायंस में अगर 1-2% भी अगर ऊपर नीचे होता है तो इंडेक्स को भी बहुत अच्छा खासा हल्का सा झटका यहाँ पे लगता ही है। तो ये है पहला स्टॉक रडार के ऊपर रहना चाहिए। नेक्स्ट सेकंड स्टॉक की बात करें तो विप्रो, ऑलरेडी मैं आप लोगों को बता चुका हूँ यहाँ पे कि विप्रो में हम लोगों को एक कमाल की न्यूज़ देखने को मिल रही है। बीएसई का जो सेंसेक्स रहता है आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है, तो वो 30 स्टॉक्स उसमें रहते हैं, उसका एवरेज रहता है। एंड उस 30 स्टॉक में अगर मैं बात करूँ तो विप्रो को जगह मिल चुकी है। स्टॉक ऑलरेडी 10-12% डाउन है, कंपनी के Q2 के नंबर अच्छे थे, राइट। एंड अगर बात करें तो फिलहाल इंडेक्स में जगह मिलना ये एक बहुत ही अच्छी बात होती है, अच्छा साइन होता है। सो विप्रो अगर हम लोग कहें तो कल के दिन यहाँ पे देखना है कि कैसा परफॉर्मेंस यहाँ पे देता है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें तो ऑलरेडी मैं इससे रिलेटेड डिटेल वीडियो बना चुका हूँ। फार्म लॉ का जो विड्रॉवल हम लोग को देखने को मिला फ्राइडे के दिन, तो इसके चलते अगर आपको कल के दिन फोकस यहाँ पे रखना है तो एफएमसीजी जितने भी स्टॉक्स है, दिग्गज दिग्गज कंपनियाँ, उन्हीं के ऊपर उसका डायरेक्टली इनडायरेक्टली इंपैक्ट पड़ेगा, तो उसके ऊपर आप लोगों ने फोकस बना के यहाँ पे रखना है। उन कंपनीज के लिए अगर हम लोग बात करें, नो डाउट ये हम लोग को एक माइनस साइन देखने को यहाँ पे मिल सकता है, इसके चलते कंपनी कोई तबाह नहीं होगी, बट येस जो बिजनेस था वो इन लॉस के चलते उन कंपनीज के लिए थोड़ा बहुत एक एडवांटेज देने वाला जरूर था। तो ये एक पॉइंट हम लोगों ने कल यहाँ पे नोटिस करना है कि एफएमसीजी कंपनीज में क्या रिएक्शन देखने को मिलता है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो प्राइम मिनिस्टर जी ने यहाँ पे एक और अनाउंसमेंट भी यहाँ पे की थी, किससे रिलेटेड, बैंकिंग से रिलेटेड, यस बैंकिंग की अगर हम लोग बात करें, ऑब्वियसली पीएम अगर बैंकिंग की बात करेंगे वो सरकारी बैंक से ही यहाँ पे बातचीत रखेंगे। सो उन्होंने बताया था कि जो सरकारी बैंक से कैसे वापस बिजनेस अच्छी तरीके से करना स्टार्ट कर चुकी है, कैसे वापस यहाँ पे कमबैक उनका होने वाला है। सो हमें कोई बाकी सरकारी बैंक से लेना देना नहीं, but State Bank of India इस कंपनी के ऊपर, इस बैंक के ऊपर आप लोगों का फोकस ज़रूर बनाए यहाँ पे रखना चाहिए। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें तो दोस्तों ये भी आप लोगों को आज के दिन की न्यूज़ पता है, जीएसटी, इनफैक्ट आज नहीं कल भी मैंने इसको कवर किया था। जीएसटी यहाँ पे चेंज हो चुका है, पाँच परसेंट के बदले बारह परसेंट लग चुका है। इसके चलते आप लोगों ने फोकस यहाँ पे बना के रखना है। सबसे पहले अगर हम लोग बात करें किसके ऊपर, टेक्सटाइल एंड अपैरल्स की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, इन स्टॉक्स के ऊपर आप लोगों ने फोकस बना के रखना है। लिस्ट देखिए, लिस्ट तो बहुत ही लंबी लिस्ट है, इसमें आप लोग देख सकते हैं बड़े-बड़े कंपनीज देखने को मिलेगी जो रेडीमेड कपड़े भी बेचते हैं, कुछ ऐसे कंपनीज है जो कि मैन्युफैक्चरिंग भी यहाँ पे करते हैं। तो टेक्सटाइल इंडस्ट्री से जुड़ा हुआ ये फैसला हम लोग को देखने को मिल चुका है। ऑब्वियसली टैक्स बढ़ना ये किसी के लिए अच्छी बात नहीं होती, तो देखना है कि कल टेक्सटाइल वाले स्टॉक कैसा रिएक्शन देते हैं। खास करके इनके ऊपर फोकस इसीलिए बाजार करने वाले क्योंकि टेक्सटाइल के नंबर बहुत ही कमाल के थे, क्यू टू के नंबर अच्छे थे एंड मैक्सिमम कंपनी हम लोग को टॉप लेवल पे देखने को मिल रहा है। एंड बाजार को क्या चाहिए, एक छोटा सा कारण करेक्शन दिखाने के लिए, गिरावट दिखाने के लिए, तो वो एक गिरावट शायद से कल भी यहाँ पे दिखा सकते हैं। तो इसके ऊपर आपका फोकस रहना चाहिए। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों तो टेक्सटाइल के साथ साथ और किसके ऊपर टैक्स यहाँ पे रिवाइज हो चुका है, तो फुटवेयर, फुटवेयर में ज़्यादा भीड़ नहीं है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कितने से स्टॉक्स है, बस इतने से ही स्टॉक्स है। एंड उसमें भी, भी देखा गया तो अच्छे क्वालिटी के बाटा एंड रिलैक्सो ही देखने को मिलते हैं। सो बाकी के भी स्टॉक्स अगर आप चाहो तो स्टडी यहाँ पे कर सकते हो, बट येस ये कुछ क्वालिटी स्टॉक है बाटा एंड रिलैक्सो, उनके ऊपर फोकस आप लोग रख सकते हो। देन मैंने अभी अभी जस्ट वीडियो बनाया था आप लोगों को बताने के लिए यहाँ पे कि टेक्सटाइल फुटवेयर के साथ साथ और किसको यहाँ पे चीज़ें यहाँ पे मतलब नुकसान हो सकता है, एंड वो नुकसान हो सकता है दोस्तों रिटेलिंग बिजनेस को। रिटेलिंग बिजनेस में भी जितने सारे स्टॉक्स आप देख सकते हैं, ये देखिए ये लंबी लिस्ट है, यहाँ पे भी इतने ज़्यादा तो नहीं है, लिमिटेड ही है, बट इन स्टॉक्स के ऊपर भी फोकस रखना। खास करके मैंने अभी जो वीडियो भी बनाया था आप लोगों ने देखा होगा ट्रेंट के ऊपर। ट्रेंट एक ऐसी कंपनी जो कि टेक्सटाइल में भी इन्वॉल्व है, अपैरल्स में भी इन्वॉल्व है, उसी के साथ साथ अगर देखा गया तो फुटवेयर में भी इन्वॉल्व है। ज़्यादा सेल्स वो इस कंपनी से यहाँ पे देखने को मिलते हैं। आदित्य बिरला फैशन के ऊपर भी आप लोग फोकस रख सकते हो। तो इन कंपनीज के ऊपर भी ज़रूर, ये तो सामान बेचने वाले, अगर कल सामान महंगा हो गया तो इनका बिजनेस के ऊपर भी इंपैक्ट ज़रूर पड़ता है, तो इनके ऊपर भी आप लोगों का फोकस होना चाहिए। नेगेटिव माहौल देखने को मिल रहा है। देन इलेक्ट्रिक व्हीकल की बात करें दोस्तों तो ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ नौ हज़ार चार्जिंग स्टेशन और ऐड होने वाले, नौ या फिर छः हज़ार, एक बार चेक कर लेना यहाँ पे एग्जैक्टली याद नहीं, बट नाइन एक्सप्रेस हाईवे के ऊपर हम लोग को ये सारी चीज़ें आई आई गेस नौ हज़ार ही है। सो नाइन एक्सप्रेस हाईवे की ओर हम लोग को ये सारी चीज़ें होते हुए देखने को मिलने वाले। तो Tata power, A B B India, B H E L जैसे स्टॉक्स भी आप लोगों के रडार के ऊपर रहनी चाहिए। अगेन कहना चाहूँगा क्लीन डिस्क्लेमर के साथ कोई भी रिकमेंडेशन मैं नहीं दे रहा हूँ। नेक्स्ट अगर बात करें दोस्तों तो पेटीएम, यस पेटीएम को कैसे भूल सकते हैं हम लोग, सबसे बड़ा आईपीओ एंड सबसे बड़ा आईपीओ डेब्यू में सबसे बड़ी गिरावट। सो पेटीएम में इतनी ज़बरदस्त गिरावट के बाद मैं ऑलरेडी मेरा मत स्पष्ट कर चुका हूँ क्योंकि रिटेल इन्वेस्टर ऐसे सेंटिमेंट्स को देख के चेंज होते हैं। अभी स्टॉक नीचे गिरा तो ख़राब बोलेंगे, स्टॉक ने लगातार दो से तीन दिन अपर सर्किट दिखाया तो स्टॉक अच्छा बोलेंगे, तो ऐसी बात नहीं। आपने कंपनी के बिजनेस को देखना चाहिए, नंबर्स को देखना चाहिए, उसके बाद डिसीजन लेना चाहिए। सो पेटीएम इतनी बड़ी गिरावट के बाद क्या अपनी गिरावट कंटिन्यू रखेगा या फिर कमबैक करेगा, ये देखना कल इंटरेस्टिंग रहेगा। तो पेटीएम के ऊपर आपका फोकस रहना चाहिए। पेटीएम के साथ एक और स्टॉक यहाँ पे गिरा था लगभग साढ़े आठ से नौ परसेंट, ज़ेंसार टेक, आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है, यहाँ पे एक बहुत बड़ी होल्डिंग हम लोगों को यहाँ पे बेचती हुई देखने को मिली थी डी I S के और के हिसाब से, एंड इसीलिए गिरावट थी। तो आप लोगों ने ज़रूर यहाँ पे फोकस बना के रखना है ज़ेंसार टेक के और एंड वेदांता के ऊपर भी। यस, ये कहानी भूलनी नहीं है। यूजुअली देखा गया दोस्तों तो डी मर्जर एक अच्छा न्यूज़ माना जाता है, बट वेदांता के केस में जैसी ही न्यूज़ आ गई साढ़े आठ परसेंट की गिरावट, बहुत ही कंफ्यूजिंग मैनेजमेंट है। पहले delisting, then demerger, and demerger से रिलेटेड भी है अभी तक तो सिर्फ कमेटी फॉर्म हुई है, उसके बाद ड्राफ्ट पेपर एंड बहुत सारा मतलब लंबा टाइम लगने वाला है। एंड इसके पहले भी वेदांता के मैनेजमेंट ने ऐसी हरकत की थी कि जहाँ पे पता चला था कि वो खुद को ज़्यादा फ़ायदा पहुँचाने की कोशिश वहाँ पे कर रहे थे। सो, डी लिस्टिंग की अगर हम लोग बात करें, thanks to the L I C, L I C नहीं होता तो मतलब सत्तर अस्सी रुपये में स्टॉक खरीदने की कोशिश की जा चुकी थी। एल I C ने असली दाम सामने रखा कि भाई इतना सस्ता नहीं, 320 350 के आसपास होना चाहिए। एंड उसके बाद वो डीलिस्टिंग फेल हो गई क्योंकि एक रिक्वायर्ड नंबर ऑफ SHARES उन्होंने क्या करने चाहिए थे, उनके पास होने चाहिए थे अप्लाई करने से रिलेटेड, तो वो नहीं थे। सो वेदांता की बात करें, अभी फिलहाल डी मर्जर की बात हो रही है, तो चलिए देख लेते हैं डी मर्जर से रिलेटेड क्या हलचलें देखने को यहाँ पे मिलती है। तो वेदांता फोकस में रहना चाहिए। Then I R C T C, ये भी आपके रडार के ऊपर होना चाहिए। सबसे क्वालिटी न्यूज़ कौन सी सामने आ गई, कुक फूड से रिलेटेड हम लोग जो इंतजार कर रहे थे, फाइनली वो न्यूज़ सामने यहाँ पे आ चुकी है। एंड इसके चलते IRCTC कैसा रिएक्शन देता है ये देखना बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा। इंटरनेट टिकटिंग से ज़्यादा हम लोग को कुक फूड में बहुत ही ज़्यादा अर्निंग रेवेन्यूज तो जनरेट होते हुए देखने को मिलते थे। तो यहाँ पे बाजार इस न्यूज़ को कैसे रिएक्ट देता है ये देखना मतलब बनता है। उसी के साथ साथ आप सभी लोगों ने देखा होगा क्रिसमस फेस्टिवल से रिलेटेड कुछ स्पेशल ट्रेन्स भी यहाँ पे IRCTC ने स्टार्ट किए। वो एक नॉर्मल न्यूज़ है, ऐसी चीज़ें चलती रहती है। बट कुक फूड से रिलेटेड अगर मैं बात करूँ तो ये बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ थी। तो देखना है यहाँ पे कल कि IRCTC इस न्यूज़ के चलते कैसे रिएक्शन देता है। हालांकि रिएक्शन से रिलेटेड दोस्तों एक इंपॉर्टेंट पॉइंट कहना चाहूँगा कि अगर बाजार में एक्सट्रीम प्रेशर रहा तो फिर चीज़ें बदल जाती है, राइट। तो ये भी आप लोगों को पता यहाँ पे होना चाहिए। अगर बाजार नॉर्मल यहाँ पे रहता है तो फिर ऐसे जो न्यूज़ से रिलेटेड कोई अपडेट रहता है तो उसके प्रति हम लोग को प्रॉपरली रिएक्शन देखने को मिल जाता है। तो ठीक है, कल IRCTC भी देखेंगे। Then NYKAA, yes दोस्तों NYKAA का भी आईपीओ की अगर हम लोग बात करें, ये भी आया था, ये भी ज़बरदस्त लिस्ट हुआ था। एंड पेटीएम में जिस तरीके से गिरावट देखने को मिली है, थोड़ा सा अभी ये बाकी के जितने भी I P Os आए हुए हैं जिसका परफॉर्मेंस भी ठीक नहीं है, थोड़े से सहमते हुए भी हम लोग को देखने को मिल सकते हैं। सो NYKAA के ऊपर भी आप लोगों ने क्या करना चाहिए, फोकस बना के रखना चाहिए। कंपनी खराब नहीं है बट सेम इसका भी वैल्यूएशन की अगर हम लोग बात करें, बहुत ही अभी के जितने भी आईपीओ आ रहे हैं, क्यों आ रहे हैं, वैल्यूएशन महंगा है फिर भी लोग पैसा लगाने के लिए तैयार है, लिस्टिंग गेन मिल रहा है ना तो सब लोग यहाँ पे बहती गंगा में हाथ धो रहे हैं। बट मैं अगेन कह रहा हूँ हेल्दी लिस्टिंग गेन होगा एंड अगर आप लोग रिस्क ले रहे हो वैलिड पॉइंट है, बिना सोचे समझे अगर आप लोग कोई भी चीज़ करने जाओगे तो पेटीएम में आप लोगों ने देख लिया 5% का लिस्टिंग गेन बता रहा था, तो ऐसे चीज़ के लिए अगर आप लोगों ने रिस्क लिया तो आप लोग देख सकते हैं कि कैसी चीज़ें यहाँ पे रिजल्ट देख सकते हो कैसा सामने आता है। सो जितने भी इंपॉर्टेंट स्टॉक्स थे वो मैंने आप लोगों के सामने रख दिए। आशा करता हूँ वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, तो ज़रूर इसको लाइक एंड शेयर भी कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।